मिठाई की शान और इंडिया की जान, काजू कतली। ये थी सभी की पसंदीदा काजू कतली। अगर कुल्फी में बदल जाए तो सुन के ही मुंह में पानी आ जाता है। इतनी डिलीशियस और शानदार बनती है ये। ये काजू कतली malai kulfi जितनी बनाने में आसान होती है ना, खाने में भी उतनी ही स्वादिष्ट और लाजवाब होती है। और इस कुल्फी को बिना किसी कुकिंग के सिर्फ पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। Hi guys, welcome back to my cooking channel. तो दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हो तो लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल komal cooking book को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ऑफकोर्स हम यहाँ पर काजू कतली malai kulfi बना रहे हैं, तो काजू तो चाहिए ही सही। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा कप काजू ले ली है। अगर नंबर में बताऊँ ना तो ये तीस एक मतलब काजू है। तो आप इस काजू की जगह जो काजू की टुकड़ी आती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, आप किसी भी टाइप के काजू इस्तेमाल कर सकते हैं। और काजू डालने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं एक कप दूध। तो ये नॉर्मल जो घर में दूध आता है वही वाला दूध है। तो आप यहाँ पर कोई सा भी दूध इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक पॉसिबल हो सके आप एकदम गाढ़ा ही दूध लें। तो यहाँ पर हम काजू को थोड़ी देर सॉफ्ट होने के लिए रखेंगे। और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी इलायची के दाने, जिनको मैंने कूट लिया है। चाहे तो आप रोज एसेंस या केवड़ा एसेंस का फ्लेवर भी डाल सकते हैं अगर आप लाइक करते हो तो। तो कम से कम आधा घंटा तो इसको रखना ही है। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो ज़्यादा टाइम के लिए रख दीजिए, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे, या आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं। तो आज हम सिर्फ चार चीज़ों से ही काजू कतली malai kulfi बनाकर तैयार करेंगे, और वो भी सिर्फ पाँच मिनट में। तो यहाँ पर लगभग मुझे तीस से पैंतीस मिनट हो गए हैं। यहाँ पर काजू बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से फूल भी गए हैं। अब एक मिक्सी जार लेंगे और उसमें दूध और ये काजू डाल देंगे। तो साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप चीनी। तो यहाँ पर आधा कप से थोड़ी सी कम है, और आप चाहें तो चीनी की जगह मिश्री भी ले सकते हैं। तो क्या है कि दोस्तों, जो भी हम ठंडा बनाते हैं ना तो उसमें चीनी थोड़ी ज़्यादा ही जाती है, वही सही रहती है, वरना जो हम ठंडा खाते हैं ना वो फीका फीका लगता है। और आप अपने अकॉर्डिंग देख लें। तो बस बढ़िया से इसका स्मूथ सा बैटर बना लेना है। तो ये लीजिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर काजू को दूध के साथ बढ़िया से पीस लिया है और ये हमारा क्रीमी क्रीमी मिक्स बनके तैयार हो गया है। तो इसको और टेस्टी क्रीमी रबड़ीदार बनाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दूध की मलाई। तो ये एक लीटर दूध की कम से कम चार दिन की मलाई है, और लगभग मान के चलिए कि आधा कप इतनी मलाई ही है। अब जब भी मलाई इस्तेमाल करें ना किसी भी चीज़ में डालने के लिए, तो ज़्यादा दिन की इस्तेमाल ना करें, कम से कम छः सात दिन की बहुत है। तो ये सिर्फ चार दिन की मलाई है, एक लीटर दूध से निकली हुई, तो ये डाल देते हैं। तो बस बढ़िया से उसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, वाव, ये मिश्रण बन के तैयार हुआ है हमारी कुल्फ़ी का। तो आप यकीन नहीं करोगे कि हमने इसको बिना उबाले हुए इतना गाढ़ा कर लिया है। आप सोच भी नहीं सकते कि इसकी थिकनेस कितनी अच्छी है। तो हमने इसमें ना कोई क्रीम इस्तेमाल करी है, ना मिल्क पाउडर, ना कंडेंस मिल्क, कुछ भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो फिर भी आप इसकी थिकनेस देख सकते हो। और यहाँ पर हमने दूध को उबाला भी नहीं है, फिर भी हमारा गाढ़ा रबड़ीदार मिश्रण बनके तैयार हुआ है, वो भी बहुत कम समय में।
तो फ्रेंड, जो भी काजू कतली खाना पसंद करता है तो 101% गारंटी है मेरी, उसको ये फ्लेवर ज़रूर पसंद आने वाला है। क्योंकि मेरे घर में ना ये वाला फ्लेवर ज़्यादा पसंद किया गया था। मैंने बहुत टाइप की आइसक्रीम बनाई है और मेरे चैनल पे अपलोड भी करी है, वो भी एक से बढ़कर एक है। लेकिन ये जो फ्लेवर था ना अलग ही था, मतलब काजू कतली वाला था। मेरे घर पे काजू कतली पसंद करते हैं इसलिए मैं बता रही हूँ। तो आपके पास जो भी मोल्ड हो ना आप उसमें फिल कर लीजिए, और मोल्ड ना हो तो आप जो भी ग्लास है, कटोरी है, आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास दो मोल्ड है, एक छोटा ग्लास है, एक ये बड़ा ग्लास है। तो ये मैंने फिल कर लिए हैं। तो बस जो मोल्ड है इनको तो मैं ढक्कन से कवर कर दूंगी अभी, बाद में मैं स्टिक डाल दूंगी इसमें। और बाकी के जो दो ग्लास हैं उनको हम फॉइल पेपर से कवर कर देंगे। इनको कवर करना बहुत ज़रूरी होता है, कवर नहीं करेंगे ना तो इनमें क्रिस्टल बन जाएंगे, मतलब जो बर्फ़ जम जाती है ना वो जम जाएगी। तो कवर करके रखें इनको। तो छोटे ग्लास में तो मैं अभी स्टिक डाल देती हूँ और बड़े ग्लास का मैं roll cut करूँगी। तो बस अब हम इसको फ्रीजर में सेट होने के लिए रख देंगे। तो पाँच छः घंटे लगेंगे मेरे फ्रीजर में इनको सेट होने में। क्या होता है किसी किसी के फ्रीजर में कभी कम टाइम लगता है, कभी ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो उस हिसाब से आप देख लें, जब सेट हो जाए अच्छे से तभी निकालें। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हो गई है, मतलब अच्छे से सेट हो गई है, जम गई है। तो आप देख सकते हैं कि इनके ऊपर बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं जमे। अगर आइस क्रिस्टल जमते ना आइसक्रीम के ऊपर जो परत जम जाती है तो साइन करती वीडियो में, जो बिल्कुल भी नहीं है। अब इनको डिमोल्ड कर लेते हैं, या तो आप पानी में हल्का सा इनको डिप कर दें फिर निकाल लें, या फिर हाथों के बीच में लेकर इस टाइप से रोल कर दें, तो हाथों की गर्माहट से ये आसानी से निकल जाती है। वाओ सुपर। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कितनी रबड़ीदार और दानेदार बनी है, कितना बढ़िया टेक्सचर है इसका, और देखने पे ही पता चल रहा है कि कितनी अच्छी बनी होगी। तो बाकी की जो आइसक्रीम है उनको मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ, बहुत ही बढ़िया बनी है और टेस्ट तो इतना लाजवाब था कि क्या ही कहना, मतलब क्या बताऊँ मैं आपको। तो जो बड़ा वाला ग्लास मैंने सेट होने के लिए रखा था, फिल करते टाइम आपको दिखाया था, वो पहले ही roll cut हो चुका है, मतलब वीडियो नहीं बनाया उसे पहले ही खा गए ये लोग। तो बाकी की ये इतनी सी आइसक्रीम बची है इसमें, तो पता नहीं ये भी छोड़ दे, नहीं तो ये भी खा जाते हैं। तो आज की ये वीडियो है ना कुल्फ़ी की, ज़रूर पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स बताइएगा आज की जो काजू कतली malai kulfi है वो आपको कैसी लगी। I hope आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर नए आए तो आपके अपने चैनल komal cooking book को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।